hello students, नवांकुर के डिजी लेसंस में आपका welcome है आज हम कक्षती विशागड़े के part 4 क्रम सूचक संख्याई पढ़ेंगे is part 4 क्रम सूचक संख्याई इस part में हम क्रम सूचक संख्याओं की समझ एबं इनका उपयोग करना सीखेंगे तो दिखिए यहां पर एक तालिकप बनी है चित्र बना है इसमें गड़न संख्याई और क्रम सूचक संख्याई समझेंगे देखो क्रम सूचक संख्याई क्या होती है क्रम सूचक संख्याई मतलब जो संख्याई क्रम से दिख्या होती है जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरा के बाद के आएगा चौथा, चौथे के बाद पांचवा, पांचवा छटा, यह से तो क्रम्स जा रहे हैं अभी तक हमने क्या पढ़ा था? अभी तक हम दस तक की संग्या पढ़ चुके थे कैसे पढ़ी थी हमने? पहला, दूशरा, तीसरा, चोथा, पाच्वा, छटा, साथ्वा, आथ्वा, नवा, दस्वा दस के बाद हम क्या गिनेंगे? दस के आगे? ग्यारा, बारा, तेरा, चौद्वा, पंद्रवा, ठीक है? तो देखिए, गरन संख्याएं संग्रह की कुल संख्या को प्रदर्शित करती है, गरन संख्याएं जिनसे हम गरना कर सकते हैं, वो संख्या क्या करती है? संख्या की कुल जो संख्या होती है, उसको प्रदर्शित करती है, जैसे दो जैसे दो प्लस एक, क्या हुआ? तीन, तो गड़न संख्या क्या प्रदर्शित करेंगी कुल संख्या कुल संख्या किती हो रही है तेन तो जो गड़न संख्या है वो संख्या की वो कुल संख्या को प्रदर्शित करेंगी जबकि क्रम सूचक संख्या है वस्तू की किसी निश्चित इस्थान से स्थेती को जबके जो क्रम सूचर संग्या है वो क्या प्रदर्शित करती है किसी वस्तू का उसका एक निश्चित प्रॉपर इस्थान जैसे मान लेजिए यहाँ पर तो तीन चार पांच डब्बे बनें इन पांच डब्बों का अपना अपना एक इस्थान है जैसे यह जो पहला है दूसरा दूसरे पर रखा है तीसरा तीसरे पर रखा है यह चौथे पर रखा है यह पांच वे पर रखा है तो क्रम सूचर संग्या क्या प्रदर्शित करती है कि क्या चीज कौन से स्थान पर रखी है जैसे इसको ऐसे समझते हैं जैसे यहां पर एक डब्बा बना है यह रहाख पर आप डिए इस्टार बना है और यहाँ पर एक स्टार बना है अब देरेंगे कि बताये हैं यह स्टार बना है यह स्टार पर एक गघनेंगे मैं पहला दूशरा तीसरा चौधा पर है तो हम और सकते हैं कि स्थार का स्थान पांच चौथा है कौन सी संख्या या कौन सी वस्तू या कौन सी चीज कौन से इस्थान पर रखी है जिससे करना करने में आसानी होती है गड़न संख्यां होती है उसे हम क्या कर सकते हैं घड़ती संख्यां मतलब क्या होता है जोड़ना गड़ती संक्रियां का मतलब होता है जोड़ना, गटाना, गुणा, भाग classify गड़ती संक्रियां का मतलब क्या होता है जोड़ना गरटाना, तो हम जो गड़न संक्रिया होती है उन से हम गड़ती संक्रियां कर सकते हैं, पर गड़न संक्रियां क्या होती हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँट, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा और क्रम सूचक संख्या है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाचवा, छटा, सातवा, आठवा, नवा, दसवा, ग्यारवा, बारवा तो गड़न संख्याओं से हम क्या कर सकते हैं गड़ती संक्रियाई कर सकते हैं मतलब हम गड़न संख्याओं से जोड़ना घटाना गुणा भाग कर सकते हैं पर जो क्रम सूचक संख्याओं होती हैं क्रम सूचक संख्याओं से हम गड़ती संक्रियाई नहीं कर सकते क्रम सूचक संख्याओं से हम जोड घटाना नहीं कर सकते ये काम हम सिर्फ गडन संख्याओं से करते हैं तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट अभ्यास 4.1 तो देखिए यहाँ पर एक चित्र दिया है वहाँ देखो चित्र में एक घर बना है और देखो पेड़ गिनों कितने पेड़ हैं एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आट, नो, दस कितने पेड़ हैं? दस पेड़ हैं तो हमें क्या करना है? हमें उपर दिये गए चित्र को देखकर बताना है कि गर से पाँचवे पेड़ पर कितने पक्षी पैड़ते हैं सबसे पहले दॉब मुझे यह बता यए कि पाँचवा एक है क्या? पाँचवा कौन सी संख्या है? पाँचवा गड़न संख्या कहलाएगी? यह करम चूचक संख्या कहलाएगी? तो हमने क्या बढ़ा था गड़न संख्याय से क्या होती है एक दो तीन चार और क्रम चूचक संख्याय जिससे किसी चीज की एक स्थिती नरधारत हो रही है जो बता रही है कि ये कौन से स्थान पर है पहला दूसरा तीसरा चौथा तो यहां पर पांचवा क्या है पांचवा एक क्रम सूचक संग्या है तो इसने क्या पूचा है घर से 5वे पेड़ पर कितने पक्षी बैठे हैं तो देखें हर पेड़ पर किग दो तीन या चार कुछ ना कुछ पक्षी बैठी अं Вेसे पांचफ़ा पेड़ा हैं, तो एक कि grasses पैट डोश पैसे पेड़ार्त, द मी दें लिए हम कहा हैं, और ब इस प्रेड से मतोरा से क हैं अध्यार्त फर के आई-धर जी मत घंके पार जम lifes pog पांचवे पेड़ पर पक्षी एक, दो, तीन, तीन पक्षी, पांचवे पेड़ पर कितने पक्षी हैं, पांचवे पेड़ पर हैं, तीन पक्षी, नेक्स्ट, घर से नवे पेड़ पर कितने पक्षी बैठें, नवा पेड़, नवा पेड़ कौन सा है, ये वाला, नवे सब संसे बटक्षि कौन से पेड़ पर चलो आप लोग इनके बताब सबीदी कौन पेड़ पर बैठे एक दरश दिया गया है जिसे देखकर निम्नप्रश्णों के उत्तर दीजिए यहाँ देखिए एक रेल गाड़ी बनी है सबसे पहले क्या लिखा है? सबसे पहले लिखा है इंजन फिर लिखा है 708 महिलाएं दूसरा 925 सामान्य 850 S1 357 AC 409 S2 252 S3 और आखरी डबा खाली है तो उसका पहला प्रश्ण क्या है? पहला प्रश्ण है इंजन से तीसरे स्थान की बोगी का क्रमांग क्या है? इंजन से जो तीसरे स्थान की बोगी है उसका नमबर क्या है? तो इंजन से तीसरे स्थान की बोगी कौन सी है? देखो ये इंजन ये पहली बोगी 850, next, S2 ईंजन से, इस तान पर है, तो S2 कहां पर है, ये है S2, क्या बुछा है, S2 ईंजन से कोन जिस्थान पर है, ये इंजन है, तो गिनो एक, पहला दूसरा तीसरा चौथा पाचवा कौन सी स्थान पर है एस्टो इंजन से पाचवे स्थान पर है सामाने बोगी से चौथी बोगी कौन सी है क्या पूचा सामाने बोगी सामाने बोगी कौन सी है यह दूसरी नमबर की जो बोगी है वो सामाने बोगी है इस सामाने बोगी से चौथे नमबर की बोगी कौन सी है चौथा क्वेशन बोगी क्रमांग 850 का क्रम इंजन से कौन सा है तो बोगी जो है पहला दूसरा तीसरा क्रम से क्रम इंजन सेत्ब नम क्रम इस है और तीसरा क्वेशन क्या अनुशार निम्ध् है यहाँ पर देखो सब्ता की नाम लिखे है और रेलवे समय की सांडी है उसके अनुसार उनके दिन लिखे है तो देखो सौमवार को पहला कौन सा ए पहला मंगलवार दूसरा बुद्धवार तीसरा गुरुवार चौथा दिन शुक्रवार पांचवा शनिवार छटा रविवार साथवा तो आगे क्वेशन क्या लिखा है तो पहला प्रेशन क्या रिखा है क्या पूझा है निम्नांकित प्रेशनों के उत्तर दीजिए तो पहला क्या है सप्ता का चौथा दिन कौन सा है तो चलो सायनी देखके बताओ सप्ता का चौथा दिन कौन सा है पहला दिन सोंवार दूसरा मंगलवार तीसरा बुद्धवार चौथा गुरुवार तो सप्ता का चौथा दिन गुरुवार बुद्धवार सप्ता का कौन सा दिन है बुद्धवार सप्ता का तीसरा दिन है एक रेल एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन के लिए सप्ता के तीसरे एवं पांचवे दिन चलती है एक रेल गाड़ी है जो एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन सप्ता के कौन से दिन तीसरे और पांचवे दिन चलती है तो उन दिनों के नाम बताईए तो देखो सपता का तीसरे दिन क्या है सपता का तीसरे दिन बुद्धवार और सपता का पांचवा दिन शुक्रवार तो उत्तर क्या होगा बुद्धवार और शुक्रवार Next एक रेल एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन के लिए सपता के दूसरे एवं छटे दिन चलती है इन दिनों के नाम बताईए एक चुरेल गाड़ी है वो एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन जाती है तो वो सपता के किकते दिन चलती है दो दिन से वो दो दिन कौन से है दूसरा औ मंगलवार और छटवा दिन कौनजा है छटवा दिन है शनीवार तो उत्तर क्या होगा मंगलवार और शनीवार हाँ तो कैलेंडर को देखकर निम्नांकित प्रश्णों के उत्तर दीजिए वर्ष के पहले माहा का नाम क्या है वर्ष के पहले माहा का नाम जन्वरी वर्ष के साथवे महा का नाम तो पहला जन्वरी फिर फरवरी तीसरा मार्ट चौथा एप्रिल पांचवा मे चौटा जून साथवा जुलाई साथवा कौनसा महा है? साथवा मार जुलाई अप्रेल वर्ष का कौनसा महा है? अप्रेल वर्ष का चौथा महा है नवंबर वर्ष का कौन सा महा है नवंबर वर्ष का ग्यारवा महा है नेक्स चटा प्वेशन है दिनांग 18.7.2005 में साथ वर्ष का कौन सा महा प्रधर्शित करता है साथ वा महा कौन सा है साथ वा महा जुलाई तो साथ क्या वर्ष का कौन सा माँ प्रतरशित कर रहा है? साथ वर्ष का जुलाई जुलाई माँ प्रतरशित कर रहा है Next चित्र को देखकर निमनांकित प्रशनों के उतर लिखिए किस मंजिल पर खिड़की दिखाई दे रही है? पहला question क्या है? किस मंजिल पर खिड़की दिखाई दे रही है? तो देखो एक, दो, ती, चार, पाँच, छे कौन सी मंजिल पर खिड़की दिखाई दे रही है? चछटी मंजिल पर Next सबसे उपरी मंजिल तीसरे मंजिल से किस स्थान पर है? यह जो सबसे उपर जो मंजिल है के मन्दल 750 बर आप नीचे बनी तालिका में निर्देशानुषार कार कीजी देखिंए यह पर एक तालिका बनी है इस में क्या लिख आ कर में लिख कर दाए या आए पहले के बाद क्या आएगा उस के खाने में लिखिए तो इधर लिखी यह दूसरा पहले के बाद की आ का लुइस्ट ग्यारवे से 17 स्थान तक की खानों को चायांकित कीजिए सथर्वा तो देखे यह 10 वह तो यह को जाएगा तो यह जाएगा ग्यारवा इसको चायांकित कर दो हल्का हल्का भर दो पहले कहां तक 17 तक यह जाएगा, सट्रवा खाना, ठीक, नेक्स, अड़्तालिसवे खाने में एकस का निशान लगाईए, अड़्तालिसवा खाना कौन साइए, ये तीसवा, ये लिखा है, सैटालिसवा ये हो जाएगा, अड़्तालिसवा, नेक्स्ट पचासवे खाने में जीरो का निशान लगाईए 47, 48, 49, 50 ये जीरो बना दो 68 खाने में तरबुच बनाईए तो देखें 50 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 61, 62, 63, 64, 65, 66, 66, 68 ये हो गया हमारा 68 ठीक Next 41, 61 तथा 71 तथा 71 स्थान शायं के थीजिये सबसे पहले क्या आए? 41 ये है 41 उसके बाद 61 ये है 61 इसके बाद 71 ये है 61 तरवा ठीक 42 नाची पुण कुण़गा है 72 तरवा हमारा हमारा है 44 तो derrière